ये जीव डायनासोर से भी विशाल थे। इनमें कुछ पक्षी, कुछ समुद्री जीव और कुछ रेंगने वाले जीव थे। डायनासोर, जिन्हें हमारी पृथ्वी का सबसे विशाल क्रिएचर कहा जाता है, जो एक समय में हमारी इस पूरी पृथ्वी पर अपना कब्जा जमाए हुए थे, आज इनका खात्मा हमारी पृथ्वी से पूरी तरह हो चुका है और आज नीला ग्रह कहलाने वाली इस पृथ्वी पर हम इंसान राज कर रहे हैं। वैज्ञानिकों की माने तो अगर डायनासोर का खात्मा न हुआ होता तो शायद आज हम इंसान भी इस पृथ्वी पर जीवित न होते। ये जीव इतने ज्यादा विशाल थे जिनके होते हुए पृथ्वी पर अन्य जीवों का जिंदा रह पाना लगभग नामुमकिन था। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं है कि हमारी इस पृथ्वी पर डायनासोर से बड़ा जीव कभी पैदा ही नहीं हुआ। असल में हमारी इस पृथ्वी पर एक वक्त में डायनासोर से भी ज्यादा खतरनाक जीव निवास कर चुके हैं और आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही जीवों से मिलवाने वाले हैं जो अपने समय के सबसे खतरनाक जीव हुआ करते थे। क्वेट्ज़ालकोटलस। दोस्तों, ये एक तरह के पक्षी थे जो लाखों साल पहले हमारी इस पृथ्वी पर निवास कर रहे थे। हमारी पृथ्वी पर पाए जाने वाली ये बर्ड काफी ज्यादा खतरनाक और खूंखार थी। इनकी ताकत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये बड़े से बड़े जानवर को भी अपने पंजे में पकड़कर उड़ जाया करते थे। साल उन्नीस सौ इकहत्तर में जूलॉजी के एक स्टूडेंट ने इस बर्ड के जीवाश्म की खोज करी। ये इस वक्त का सबसे बड़ा बर्ड था। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इसके पंख आज के हवाई जहाज के बराबर होते थे, जो कि इन्हें और भी ज्यादा खतरनाक बनाते थे। सोचिए, अगर ये पक्षी आज भी हमारी इस पृथ्वी पर होता तो शायद हम इंसानों का रहना ही यहाँ मुश्किल हो जाता। टाइटेनोबोआ। दोस्तों, ये एक विशालकाय सांप था। इसे हमारी पृथ्वी का अब तक का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक सांप माना जाता है। आज से साठ मिलियन साल पहले ये टाइटेनोबोआ हमारी पृथ्वी के अमेज़न जंगलों में राज कर रहे थे। उस वक्त इन्हें टक्कर देने वाला जीव हमारी पृथ्वी पर कोई दूसरा नहीं था। उनकी लंबाई लगभग पैंतालीस फीट थी, यानी कि ये सांप लगभग एक स्कूल बस से भी ज्यादा बड़ा होता था। इसके अलावा इनका वजन एक टन से डेढ़ टन होता था। ये सांप इतना ज्यादा खतरनाक था कि अपने शिकार को पूरा का पूरा निगल जाया करता था, फिर चाहे सामने वाला जीव कितना ही बड़ा क्यों ना हो। ये पानी और जमीन दोनों पर बहुत ही चालाकी से अपने शिकार को ढूंढ लिया करता था। इसके अलावा ये उस वक्त का सबसे खूंखार शिकारी भी था। आर्थ्रोप्लूरा। दोस्तों, ये कीड़ा था, लेकिन ये कोई मामूली कीड़ा नहीं, बल्कि एक बहुत ही विशाल आकार का दानव था जिसकी लंबाई लगभग आठ फीट थी और ये कार्निवोरस एनिमल था। ये जीव हमारी पृथ्वी पर लाखों साल पहले रहा करते थे और रेंग कर चलते थे। ये जानवर इतना ज्यादा खतरनाक और इतना ज्यादा जहरीला था कि इसके सिर्फ एक डंक मारने से ही किसी भी इंसान की पलक झपकते ही मौत हो सकती थी।
सरकाउस्कस। दोस्तों, ये क्रोकोडाइल की एक स्पीशीज है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि क्रोकोडाइल को पृथ्वी पर सबसे खतरनाक जानवर माना जाता है, जो एक बार अपने शिकार को पकड़ लेता है तो फिर उसे जिंदा नहीं छोड़ता। और सार्कोस्कस आज के क्रोकोडाइल से काफी ज्यादा खतरनाक और खूंखार हुआ करते थे। इनकी लंबाई लगभग चालीस फीट होती थी और इसी वजह से इन्हें सुपर क्रॉक के नाम से भी जाना जाता है, जिसके सामने डायनासोर जैसे विशालकाय जीव भी कुछ नहीं थे। और ये जीव आज से लगभग सौ मिलियन साल पहले हमारी इस पृथ्वी पर रह रहे थे, लेकिन आज ये हमारी पृथ्वी से पूरी तरह विलुप्त हो चुके हैं। हेलिकॉप्रियन। दोस्तों, ये एक मछली की प्रजाति थी जो समुद्र में रहती थी। ये मछली काफी ज्यादा अजीबोगरीब थी और लाखों साल पहले हमारी पृथ्वी पर पाई जाती थी। काफी दिनों तक इस मछली के बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं थी, लेकिन फिर अठारहवीं सदी में वैज्ञानिकों को इसके फॉसिल्स मिले। इसकी खास बात इसके अद्भुत दांत हैं। इसके दांत काफी ज्यादा अनोखे और काफी ज्यादा खतरनाक थे। इसके दांत बिल्कुल ऐसे लगते थे जैसे कि इन्हें किसी ने डिजाइन किया हो। और बात की जाए इसकी लंबाई की तो ये लगभग पच्चीस फीट लंबी होती थी। मोसासोरस, ये एक मरीन रेप्टाइल था। वैसे तो ये प्रजाति हमारी पृथ्वी से विलुप्त हो चुकी है, लेकिन अक्सर इसे हॉलीवुड मूवीज में दिखाया जाता है और इसे फिल्मों में ही देखकर लोग हैरान रह जाते हैं। जरा सोचकर देखिए कि अगर आज के वक्त में इस तरह का कोई जीव हमारी पृथ्वी पर होता तो हम लोगों का क्या हाल होता। और इसका आकार इतना बड़ा था कि एक बड़ी से बड़ी शार्क को भी पूरा का पूरा निगल जाया करती थी। ये जीव आज से लगभग अस्सी मिलियन साल पहले हमारी पृथ्वी के समुद्र में निवास कर रहे थे। वैज्ञानिकों का कहना है कि इनकी लंबाई लगभग चालीस से पैंतालीस फीट की रही होगी और वहीं इनका वजन पांच से छह टन तक का होगा। तो दोस्तों, ये थे कुछ प्राचीन जीव जो हमारी पृथ्वी पर एक समय में राज कर रहे थे और विशालकाय जीव डायनासोर से भी कई गुना ज्यादा खतरनाक थे। अब जरा सोचकर देखिए, अगर इन जीवों में से कोई एक जीव भी आज हमारी पृथ्वी पर मौजूद होता तो शायद हम इंसान जिंदा नहीं बच पाते। आपको इनमें से कौन सा जीव सबसे ज्यादा खतरनाक लगा, कमेंट में जरूर बताइएगा। और दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं प्राचीन समय के एक ऐसे शहर के बारे में जो समुद्र में समा गया था, तो स्क्रीन पर शो हो रही इस वीडियो पर क्लिक जरूर कीजिएगा। हम आपसे वहीं मिलेंगे।